खमा गणी राम राम सामनी के लिए एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आपने हुर हमने वादा किया था पांच सेंटेंस हर रोज सीखने का उसी में आज बारी है सेंटेंस नंबर 16 की speak quickly आपके सामने है speak quickly यानि तेज बोलो जब कोई इंशान धीरे बोल रहा है तो आप उसे काओगे time कमा जल्दी बोलो speak quickly कोई तेज बोल रहा है समझ नहीं आ रहा धीरे बोलो speak slowly ओके अगला सेंटेंस है उन्चा बोलो किसी की volume बड़े ही कम है तो आप काओगे speak aloud speak aloud speak aloud speak loudly भी कह सकते हो क्या speak loudly speak aloud speak loudly आगे है खाना लगा दो serve the food serve करना यानि खाना परोसना तो खाना लगा दो means serve the food serve the food इसे serve नहीं बोलेंगे serve the food यह जो आर है यह आर क्या रहेगा silent रहेगा क्यों रहेगा क्यों रहेगा क्यों और दिन बात करते हैं दबे पाउं चलो बड़ा ही important है और बड़ा ही नया word आपको सीखने को मिलेगा tipto tipto का मतलब होता है देखो पहले हम सीखते हैं दबे पाउं क्या होता है जब आप धीरे धीरे चलते हो ना किसी को पता ना लगे आपकी कदमों की आवाज ना आए तो आप क्या बोलते हो आप अपने पंजो पर चलते हैं जब आप अपने पंजो पर चलते हैं तो आप क्या कहते हैं दबे पाउं चलता तो अब हम उनको इंग्लिश में क्या बोलेंगे work on tipto कि किसी को करते है ना वों आटिप टो धीरे धीरे चलो कोई सुनना ले भ daíसम्हां को कुक्त कुछकी को उसजी को सब्सक्राइब इसको तो क्या उँसको झाले हुआए यहां पहला है कि तीप्टोड अब क्या है यहां पर हमने वह को बनाया था कि हमने इसे कहा था चलना भी आया था इसमें इसने यहां पर चलना नहीं है यहां पर क्या गुशा तो इसी को बना देंगे टिप टॉब को इडिडी लगा कि बनाते हैंना वैसे ही टिप टॉड इन्टु दा रूम तब आओ कमरे में गुशा यहां पर second form यूज की गई है गुशा य दबे पाउं कमरे में गुशा ही टिप टोड इंटु दे रूम तो सेंटेंस नमबर बीस हमने कंप्लेट किया मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सो मच